दोस्तों, 1stWeek Pregnancy Symptoms के बारे में कई बार गर्भवती महिलाओं को जानकारी नहीं होती है, लेकिन ये जरूरी है कि इन लक्षणों को जाना जाए ताकि गर्भवती महिलाएँ आगे इसी के मुताबिक अपना खान-पान और रहन-सहन कर सकें। अगर आप इस दौरान इन लक्षणों को नज़रअंदाज कर देती हैं तो हो सकता है कि कहीं ना कहीं चल के आपको इसके गंभीर परिणाम आगे भुगतने पड़ जाएं। नमस्कार दोस्तों, मैं पूजा स्वागत करती हूं आपका अपने इस channel Pregnancy Tips and Information में एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों, यूं तो कई महिलाओं को प्रेगनेंसी के 1st week में ही कुछ symptoms दिखने लग जाते हैं प्रेगनेंसी के, लेकिन कुछ महिलाओं को ये लक्षण, ये symptoms बिल्कुल भी नजर नहीं आते हैं। वैसे तो अपनी प्रेगनेंसी को कंफर्म करने के लिए मार्केट में बहुत सारे प्रेगनेंसी टेस्ट किट आते हैं, लेकिन इनको आप तभी यूज़ कर सकते हैं जब आपके पीरियड मिस हो जाते हैं और उसके एक हफ्ते या फिर 10 दिन बाद ही आपको इसके रिजल्ट्स मिलते हैं। लेकिन अगर आप इन शुरुआती लक्षणों को समझ जाती हैं जो मैं आपको इस वीडियो में आगे बताने वाली हूँ, तो आप उसी हिसाब से अपना खान-पान, अपना रहन-सहन कर सकती हैं, अपने शरीर को मजबूत बना सकती हैं और आने वाले बच्चे के स्वास्थ्य को भी बेहतर कर सकती हैं। तो कौन-कौन से वो लक्षण हैं, आइए जानते हैं। मुख्य लक्षण की बात करूँ दोस्तों, तो पीरियड मिस होना, माहवारी का बंद होना, ये इसका मेन लक्षण होता है कि आपकी प्रेगनेंसी रुक सकती है, यानी कि इसके 90% चांसेस होते हैं कि आपने गर्भ धारण किया है। तो इसके शुरुआती लक्षणों की बात की जाए तो पहला जो लक्षण है वो है थकान का लगना। जब भी आपने रिलेशन मेंटेन किया हो उसके कुछ दिनों बाद ही अगर आपको थकान महसूस होने लगती है या फिर आपका जी मचलाने लगता है, आपको उल्टी आने जैसा महसूस होता है या फिर सिर में दर्द रहता है, ऐसे में आप समझ सकते हैं कि कहीं ना कहीं ये जो लक्षण है ये आपके गर्भ धारण करने के लक्षण हो सकते हैं। इसके अलावा एक अहम लक्षण जो होता है वो होता है ब्रेस्ट का। दोस्तों, अगर इस दौरान आपको आपके ब्रेस्ट छूने पर दर्द महसूस होता है या फिर इनमें हल्की सी ऐंठन आपको महसूस होती है तो ये भी संकेत होता है कि आपने गर्भ धारण किया है। अगर आपके पैरों में सूजन आने लगी है या फिर आपको बार-बार पेशाब आ रही है तो ये भी एक लक्षण होता है प्रेगनेंसी के शुरुआती दौर में हार्मोनल चेंजेस के चलते इस दौरान आपकी पाचन क्रिया जो होती है वो बहुत ज़्यादा धीमी हो जाती है, जिस वजह से आपको कॉन्स्टिपेशन हो जाता है, यानी कि कब्ज की समस्या शुरू हो जाती है। तो ये कब्ज अगर आपको शुरुआती दौर से बनने लग गया है, होने लग गया है, तो आप समझ लीजिए कि आपने गर्भ धारण किया है। दोस्तों, इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग जो होता है ये भी इसका एक अहम लक्षण होता है। जैसे कि आपके पीरियड आने के कुछ टाइम बाद अगर आपने रिलेशन मेंटेन किया है और उसके भी कुछ दिनों बाद आगे चल के आपको हल्की सी स्पॉटिंग हो जाती है या फिर ब्लीडिंग होती है जो कि मासिक धर्म जैसी नहीं होती है, ये बिल्कुल हल्के गुलाबी रंग के धब्बे या फिर थोड़ा सा स्राव आपको हो सकता है। तो इस तरीके की ब्लीडिंग, जिसे कि इम्प्लांटेशन ब्लीडिंग कहा जाता है, इस तरीके की स्पॉटिंग आपको हो सकती है। तो ये भी एक शुरुआती लक्षण है और आपको इसमें बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। जब दोस्तों भ्रूण गर्भाशय की दीवार में जाके जुड़ने लगता है तो ऐसे में हो सकता है कि आपको ऐंठन महसूस हो। ये ऐंठन आपको आपके पेट पे, पेट के निचले हिस्से पे, पेल्विस एरिया पर या फिर आपके कमर में आपको महसूस हो सकता है। यूट्राइन लाइनिंग रिलीज होने पर आपके गर्भाशय में खिंचाव आता है, साथ ही आपको गुदगुदी और खुजली जैसा महसूस होता है। इस वजह से आपके पेट और कमर में आपको दर्द महसूस हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों इस दौरान आपके हार्मोन्स जो है इम्बैलेंस हो जाते हैं, जिस वजह से आपको इस दौरान पेट फूलने जैसी समस्या हो जाती है। और माहवारी आने पर जैसे मूड स्विंग्स होते हैं तो हो सकता है कि आपको इस तरीके के मूड स्विंग्स स्टार्ट हो जाएं। कई महिलाओं के शुरुआती दौर से ही मुंह का स्वाद चेंज हो जाता है, उनके मुंह का स्वाद इस दौरान कड़वा हो जाता है, जिस वजह से उन्हें खट्टी चीज़ें ज़्यादा पसंद आती है। अगर आपके मुंह का स्वाद कड़वा हो गया है और आपको खट्टी चीज़ें खाने का बहुत ज़्यादा मन कर रहा है तो इस सिम्टम से भी आप आइडिया लगा सकते हैं, अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने गर्भधारण किया है। इसके अलावा दोस्तों आपके चेहरे पे कहीं ना कहीं झाइयाँ पड़ सकती हैं। हो सकता है कि प्रेगनेंसी के फर्स्ट छः महीने में आपके चेहरे पे झाइयाँ पड़े या हो सकता है कि प्रेगनेंसी के लास्ट सिक्स मंथ में झाइयाँ पड़ना शुरू हो जाए। इसके अलावा दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि अगर आपके ब्रेस्ट में छूने में बहुत ज़्यादा पेन है, आपको असहजता महसूस हो रही है, चलने में आपको बहुत ज़्यादा दर्द आपके ब्रेस्ट में हो रहा है या फिर आपके ब्रेस्ट सूजने लगे हैं, भारीपन इनमें आ गया है, तो ये अहम लक्षण है। इससे आप आइडिया लगा ही लेते हैं, लगा ही सकते हैं कि आपने गर्भ धारण किया है और ये इसका शुरुआती लक्षण होता है। तो ये थी जानकारी प्रेगनेंसी के 1stWeek symptoms के बारे में। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है, क्वेरीज है, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। मैं आपके मैसेज का जरूर रिप्लाई करूंगी। मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, साथ ही वीडियो में भी आपको मेंशन किया है ताकि आपको ढूंढने में कोई तकलीफ ना हो। उम्मीद करती हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे इस channel Pregnancy Tips and Information को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। Thanks for watching. फिर मिलूंगी नई वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिएगा अपना।